हेलो फ्रेंड, मैं आनंद राज आप सबों के बीच। देखिए आज हम आपको मिथिला यूनिवर्सिटी जो दरभंगा में है उसका B.Ed.2nd year का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2019 का लेके आए हैं। देखिए जो 2021 में एग्जाम देंगे उनके लिए 2019 का क्वेश्चन बहुत वी वी आई हो जाता है, समझे। तो इसीलिए हम 2019 का क्वेश्चन लेके आए हैं। इसको आराम से देखिएगा, पूरा देख लीजिएगा, इसी के आधार पर आपका क्वेश्चन आएगा, समझे। देखिए हम मेथड से लेकर मतलब आपका 7b से लेकर इसमें आपका जो ऑप्शनल पेपर मतलब जो होता है 11 तक वो सब बताएंगे, समझे। तो इसीलिए पूरा वीडियो देखिए। देखिए एक और चीज़ बताते हैं कि देखिए हम 2020 का भी B.Ed.2nd year का मिथिला यूनिवर्सिटी का डाल दिया, समझे। जिनको देखना होगा वो प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ मिल जाएगा, या सर्च कीजिएगा मिथिला मतलब Mithala university B.Ed.2nd year 2020 question Anand Raj लिख दीजिएगा, एक बार में आ जाएगा। और देखिए आज 19 का डाल दिया है, इसके बाद आपका 18 और 17 डाल देंगे, जिससे आपका पूरा हो जाएगा, समझे। तो आइए हम क्वेश्चन अब स्टार्ट करते हैं। देखिए ये हिस्ट्री मेथड का क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि सबसे पहले किसका एग्जाम होता है, मतलब मेथड का ही एग्जाम होता है। जब देखिए लिखा हुआ है हिस्ट्री 7b, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है हिस्ट्री 7b। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए 2019 का लिखा हुआ है, टाइम 3 घंटा, फुल मार्क्स 40, पास मार्क्स 18 हो गया। देखिए एक और चीज़ है इसमें इंट्रक्शन में, इंट्रक्शन में जो होता है निर्देश में एक चीज़ हमेशा आप याद रखिएगा, लिखा हुआ है कि प्रत्येक इकाई में से कम से कम एक एक प्रश्नों का चयन करते हुए कुल 5 प्रश्नों का उत्तर दे। यानी देखिए एक और चीज़ है कि मेथड में आपका 4 यूनिट देता है, समझे। उसी में से आपका 4 यूनिट में से एक एक का चयन करना और एक जो क्वेश्चन बचेगा किसी यूनिट से लिख सकते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन यूनिट 1 में दिया गया है कि, कि इतिहास क्या है, इसके प्रकृति की विवेचना करना, मतलब what is history, discuss its nature, समझे। दूसरा क्वेश्चन आपका है, इंग्लिश भी है, जो इंग्लिश में है इंग्लिश पढ़ लीजिएगा, हिंदी वाला हम हिंदी में पढ़ देते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि इतिहास शिक्षण को किस प्रकार रुचिकर बनाया जा सकता है, व्याख्या करें। फिर आपका तीसरा क्वेश्चन है, यानी यूनिट 2 में तीसरा क्वेश्चन आपका दिया गया है कि पाठ्य योजना क्या है, कक्षा 9th की इतिहास पाठ्यपुस्तक से किसी प्रकरण पर एक पाठ्य योजना निर्माण करें। देखिए इसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, वहाँ जाइएगा आप कोर्स 3 के प्लेलिस्ट में पाठ्य योजना मिल जाएगा, और एक आप लेसन प्लान भी हिस्ट्री का हम बना दिए, वहाँ से जाके देख लीजिएगा, समझे। चौथा क्वेश्चन है कि एक, एक अच्छे इतिहास पाठ्यपुस्तक की विशेषताओं की विवेचना करें। तो ये अब यूनिट 3 आपका है, जिसमें पांचवा क्वेश्चन है कि रचनावादी उपागम द्वारा इतिहास शिक्षण किस प्रकार किया जा सकता, इतिहास शिक्षण किस प्रकार किया जा सकता है, विवेचना करें। फिर आपका छठा क्वेश्चन है कि समस्या समाधान विधि क्या है, इतिहास शिक्षण में इसका उपयोग किस प्रकार किया जा सकता है, उदाहरण सहित व्याख्या करें। इंग्लिश भी देख लीजिए, लिखा है what is problem solving method, how it can be use in teaching of history, explain with example. फिर आपका सातवां क्वेश्चन है कि इतिहास विषय में समूह अधिगम की महत्ता की विवेचना करें, यानी discuss the importance of group learning in history subject. फिर आपका यूनिट 4 है, कि आठवां क्वेश्चन है कि इतिहास विषय में आकलन के विभिन्न मुद्दे की विवेचना करें, यानी discuss the various issue in assessment in history subject. Now number question आपका है कि इतिहास विषय में आकलन में कंप्यूटर की उपयोगिता पर प्रकाश डालें। और दस नंबर क्वेश्चन है कि इतिहास शिक्षण के लिए उपचारात्मक शिक्षण रणनीति की योजना निर्माण करें। तो ये आपका मेथड का हो गया। आइए अब कोर्स जो आपका जो सी एट है जिसे नॉलेज एंड करिकुलम बोलते हैं, उसका आप दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन लेके आपको बताते हैं। देखिए अस्सी नंबर का होता है नॉलेज एंड करिकुलम जो छत्तीस नंबर पर पास है। इसमें भी आपको प्रत्येक यूनिट से एक एक का जवाब देना है। देखिए पहला क्वेश्चन है, इंग्लिश में लिखा है, लिखा है, इसका हिंदी पढ़ देते हैं, इंग्लिश देख लीजिएगा आप, समझे। हिंदी पढ़ देते हैं कि ज्ञान क्या है, विद्यालय में ज्ञान के निर्धारकों की विवेचना करें। फिर आपका दूसरा क्वेश्चन है कि जानने की प्रक्रिया का वर्णन करें, मतलब explain the process process of knowledging, sorry knowing लिखा हुआ है, मतलब जानना मतलब नोइंग। फिर आपका यूनिट टू में क्वेश्चन है कि शिक्षा के व्यक्तिगत एवं सामाजिक प्रयोजनों की व्याख्या करें, यानी जो उद्देश्य बोल रहा है, प्रयोजन का मतलब क्या हो गया, उद्देश्य। और इसका वीडियो आपको जो शिक्षा वाला है, देखिए एक और चीज़ बताते हैं कि बिहार यूनिवर्सिटी में जो है वो फर्स्ट ईयर में जो चीज़ पढ़ना है वो मिथिला यूनिवर्सिटी में सेकेंड ईयर में पढ़ना है, समझे। तो जो शिक्षा वाला जो अथी है वो आप लोग को हम लोग को फर्स्ट ईयर में पढ़ना था, जाइएगा वहाँ पर आप शिक्षा वाला अथी में जाकर देख लीजिएगा शिक्षा के व्यक्तिगत एवं सामाजिक उद्देश्य क्या है। फिर आपका चौथा क्वेश्चन है कि भारत में शिक्षा संबंधी संवैधानिक प्रावधानों की विवेचना करें, ये भी वहाँ मिल जाएगा, समझे। फिर आपका यूनिट थ्री है कि श्री अरविंद अरविंद के शैक्षिक आदर्शों की विवेचना करें। श्री अरविंद अरविंद के शैक्षिक आदर्शों के कौन से पहलू आज की शिक्षा के लिए प्रासंगिक है। और छठा आपका क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी का शैक्षिक विचार आदर्शवाद एवं प्रयोजनवाद का मिश्रण था, विवेचना करें, समझे। यूनिट फोर आपका है कि पाठ्यचर्या को परिभाषित करें, पाठ्यचर्या एवं पाठ्यक्रम में अंतर स्पष्ट करें। फिर आपका आठवां है क्वेश्चन कि भारतीय शिक्षा के संदर्भ में कोर पाठ्यचर्या की महत्ता का व्याख्या करें। फिर आपका यूनिट फाइव है कि पाठ्यचर्या निर्माण की प्रक्रियाओं का वर्णन करें। और दस नंबर है कि निम्नलिखित में दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। पहला है शिक्षण और प्रशिक्षण में अंतर, और दूसरा आपका है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के रूपरेखा दो हज़ार पाँच, और उसके बाद सी नंबर है गुप्त पाठ्यचर्या यानी हिडन करिकुलम, और चौथा आपका है कि पाठ्यचर्या मूल्यांकन, समझे। तो ये आपका सी एट खत्म हो गया। आइए अब सी नाइन में आते हैं। सी नाइन में आपका पहले का ये भी अस्सी नंबर का पेपर होता है, समझे। यहाँ असेसमेंट फॉर लर्निंग लिखा हुआ है, समझे। आइए यूनिट वन में देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन पूछा है। यूनिट वन में क्वेश्चन है कि आकलन से आप क्या समझते हैं, आकलन के सिद्धांतों का वर्णन करें। इंग्लिश में लिखा है कि what do you mean by assessment, discuss principle of assessment. दूसरा क्वेश्चन है कि आकलन के विभिन्न प्रकारों की व्याख्या उचित उदाहरण द्वारा करें, समझे। तो ये आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया यूनिट वन में। आइए यूनिट टू में तीसरा क्वेश्चन है कि अधिगम के लिए आकलन क्या है, आकलन में प्रयोग किए जाने वाले विभिन्न उपकरणों का वर्णन करें। फिर चौथा क्वेश्चन है कि समूह प्रक्रिया के आकलन से आपका क्या तात्पर्य है, उपयुक्त उदाहरणों द्वारा वर्णन करें। फिर यूनिट थ्री में आपका क्वेश्चन है पांचवा कि अधिगम के लिए आकलन और अधिगम के आकलन में क्या अंतर है, सोदाहरण स्पष्ट करें। फिर आपका छठा क्वेश्चन है, इंग्लिश भी सबका देख लीजिएगा, यहाँ इंग्लिश भी लिखा हुआ है। फिर आपका छठा क्वेश्चन है कि संज्ञानात्मक अधिगम के आकलन से आपका से आप क्या समझते हैं, इसका आकलन किस प्रकार किया जाता है, चर्चा करें। फिर सातवां आपका यूनिट फोर में सातवां क्वेश्चन है कि उपलब्धि परीक्षण की परिभाषा दे, इसके निर्माण के विभिन्न सोपानों का वर्णन करें। फिर आपका आठवां क्वेश्चन है कि केंद्रीय प्रवृत्ति माप से आप क्या समझते हैं, आकलन में इनके उपयोगों को विवेचना कीजिए। फिर आपका यूनिट फाइव में क्वेश्चन है कि विद्यालय शिक्षा की वर्तमान आकलन प्रणाली का आलोचनात्मक विश्लेषण करें। और आपका दसवां क्वेश्चन है कि किन्हीं में निम्नलिखित में किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। सीसी मतलब सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, दूसरा है पद विश्लेषण आइटम एनालिसिस, तीसरा है वस्तुनिष्ठा बनाम विषयनिष्ठा, और डी नंबर है तकनीक आधारित परीक्षा, मतलब तकनीक आधारित परीक्षा। इसमें से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। आइए आप देखते हैं आपका जो सी टेन है क्रिएटिव एंड इंक्लूसिव स्कूल जो समावेशी शिक्षा है उसका देखते हैं, भी आपका चालीस नंबर का होता है और अठारह नंबर पास रहता है। आइए देखते हैं इसमें यूनिट वन में क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि समावेशी शिक्षा से आपका क्या आशय है, समावेशी शिक्षा के दर्शन की व्याख्या कीजिए। फिर दूसरा क्वेश्चन आपका है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के संदर्भ में भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के मुख्य प्रावधानों की चर्चा कीजिए। फिर आपका तीसरा क्वेश्चन है कि विशिष्ट बच्चों के समायोजन एवं शिक्षा के संदर्भ में शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के मुख्य प्रावधानों का वर्णन करें। अभी यूनिट टू में क्वेश्चन है चौथा कि विविधता से आप क्या समझते हैं, विविधता से युक्त बच्चों की पहचान आप किस प्रकार करेंगे, उपयुक्त उदाहरणों द्वारा स्पष्ट करें। फिर आपका पांचवा क्वेश्चन है कि विशिष्ट आवश्यकता की व्याख्या कीजिए, चालक एवं तंत्रिकापेशीय विकार से ग्रस्त बच्चों की विशेष आवश्यकता के विश्लेषण कीजिए। छठा क्वेश्चन है कि दृष्टि बाधिता को परिभाषित कीजिए, दृष्टि बाधिता बच्चों की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करें। फिर आपका सातवां क्वेश्चन है कि समावेशी शिक्षा प्रदान करने में संपूर्ण विद्यालय उपागम की अवधारणा एवं महत्व का महत्व का विश्लेषण करें। आइए यूनिट थ्री में आठवां क्वेश्चन है कि बहुसंवेदी शिक्षण क्या है, बहुसंवेदी शिक्षण किस प्रकार विशिष्ट बच्चों की आवश्यकता की पूर्ति में मदद कर सकता है, चर्चा करें। नौवां क्वेश्चन है कि विद्यालय में व्यावसायिक चिकित्सक की भूमिका पर चर्चा कीजिए। और आपका दसवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पहला है समुदाय आधारित शिक्षा और दूसरा है समेकित शिक्षा, तीसरा है विशिष्ट शिक्षक और चौथा है सामाजिक अधिगम। और ये आपका जो सी टेन था वो खत्म हो गया। आइए अब आपका देखते हैं। देखिए ऑप्शनल पेपर होता है आपका, मतलब इलेवन जो होता है ना पेपर, वो ऑप्शनल पेपर होता है, समझे। तो उसमें देखिए इसमें ग्यारह सी दिया गया है, यानी ग्यारह सी का क्वेश्चन है हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन का है, समझे। तो देखिए ये भी आपका चालीस नंबर का होता है, अठारह पर पास होता है। देखिए यूनिट वन में कौन कौन क्वेश्चन पूछा पूछा गया। पहला क्वेश्चन है कि स्वास्थ्य से आप क्या समझते हैं, अच्छे स्वास्थ्य के निर्धारकों का वर्णन करें। दूसरा क्वेश्चन आपका है कि मानव के रक्त संचार तंत्र का विस्तार पूर्वक व्याख्या कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन है आपका कि संक्रामक तथा असंक्रामक रोगों में अंतर स्पष्ट कीजिए, किसी एक संक्रामक रोग के कारण बचाव उपचार का वर्णन कीजिए। आइए यूनिट टू में क्वेश्चन है कि खाने की आदत से आप क्या समझते हैं, स्वस्थ खाने की आदत के महत्व की व्याख्या कीजिए। दूसरा पांचवा क्वेश्चन आपका कि खाद्य संरक्षण क्या होता है, खाद्य संरक्षण के लिए विभिन्न स्वदेशीय तकनीकों की वर्णन करें। फिर छठा क्वेश्चन आपका है कि जल जनित रोगों से आप क्या समझते हैं, किसी एक जल जनित रोगों का विस्तार पूर्वक वर्णन करें। फिर आपका यूनिट थ्री में क्वेश्चन आपका है कि सतमा की योग, योग क्रियाओं से आप क्या समझते हैं, स्वस्थ जीवन के लिए इसकी आवश्यकता की विवेचना करें। आठवां क्वेश्चन आपका है कि छात्रों को शारीरिक रूप से दुरुस्त बनाने में विद्यालयों की भूमिका पर चर्चा करें। फिर आपका नौवां क्वेश्चन है कि खेल कूद की क्या आवश्यकता है, विद्यालय में आप खेल कूद क्रियाओं का आयोजन किस प्रकार करेंगे, व्याख्या करें। फिर आपका दसवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। पहला है टीकाकरण, फिर उसके बाद है कुपोषण, फिर आपका है भो, भोजन का अर्थशास्त्र, फिर आपका डी नंबर में रक्त बैंक मानी ब्लड बैंक। तो ये आपका खत्म हो गया दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन, समझे। इसके बाद हम दो हज़ार अठारह का लेंगे, ले आएंगे, उसके बाद दो हज़ार सत्रह का, समझे, जिससे आपका पूरा क्वेश्चन हो जाएगा। और इसी के आधार पर हम गेस्ट क्वेश्चन भी आपको वी वी आई जितना भी, भी मतलब मिथिला यूनिवर्सिटी का सेकेंड ईयर का जो वी वी आई क्वेश्चन होगा वो हम सेकेंड ईयर का वो हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे, समझे। तो thank you.